गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ नौ शुरू करेंगे, जिसका नाम है क्रिया। क्रिया यानी कि काम वाले शब्द, जिसे इंग्लिश में वर्ब कहा जाता है। इस चित्र को ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर एक चित्र दिया है। चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? चित्र में बारिश हो रही है, बच्चे भीग रहे हैं और कुछ और भी लोग हैं, उन्होंने बारिश से बचने के लिए छाता लिया है। तो आइए देखें क्या क्या कार्य हो रहा है। तो बारिश हो रही है, बच्चे भीग रहे हैं, हवा चल रही है, बच्चे खेल रहे हैं, लोग जा रहे हैं, लड़की हंस रही है। तो इन सभी जो कुछ भी ये हो रहा है इस चित्र में, इसमें होना, भीगना, चलना, खेलना, जाना और हंसना, ये सभी जो हैं ये क्रियाएं हैं। यानी कि जब भी कहीं किसी वाक्य में या कहीं पर भी जो कुछ भी हो रहा होता है उसे क्रिया कहते हैं। आपने चित्र में देखा कि सभी लोग कुछ न कुछ कर रहे हैं। होना, भीगना, चलना, खेलना, जाना, हंसना, ये सभी शब्द होने वाली क्रियाओं की ओर संकेत कर रहे हैं, अतः ये क्रिया शब्द हैं। क्रिया की परिभाषा, जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का बोध हो उन्हें क्रिया कहते हैं, जैसे आना, जाना, सोना आदि। तो हमने समझा क्रिया क्या होती है। फिर है क्रिया के भेद। क्रिया के भेद यानी क्रिया के प्रकार। क्रिया दो प्रकार की होती है, अकर्मक और सकर्मक। अकर्मक क्रिया ऐसी क्रिया जिसका फल या प्रभाव दूसरे शब्दों पर नहीं पड़ता, वाक्य में क्या या किसी का प्रश्न किए बिना ही उसका अर्थ पूर्ण हो जाता है। यानी कि अकर्मक क्रिया यानी कि ऐसी क्रिया कि जिसका प्रभाव दूसरे शब्दों पर नहीं पड़ता और कोई क्या या किसी का प्रश्न जो है उसमें नहीं उठता और एक पूर्ण वाक्य जो है वो बन जाता है। जैसे बादल गरजते हैं, पानी बरसता है। उपरोक्त दोनों क्रियाएं किसी अन्य शब्द पर प्रभाव नहीं डाल रही, ये केवल कर्ता की गतिविधि का वर्णन कर रही हैं। यानी इसका मतलब ये है कि ऐसे वाक्य या ऐसी क्रियाएं जिनमें ये नहीं होता कि क्रिया कौन कर रहा है, कैसे हो रही है, ये सब कुछ नहीं होता, सिर्फ यही दिया होता है कि क्या क्रिया हो रही है। जैसे बादल गरज रहे हैं और पानी बरस रहा है। फिर है सकर्मक क्रिया, ऐसी क्रिया जिसका अर्थ कर्म के बिना पूरा नहीं होता, ये क्रियाएं क्या या किसको का प्रश्न उठाती हैं जिसका उत्तर कर्म देता है।
जैसे डाकिया पत्र बांटता है, रोहन आम खाता है। तो यहाँ पर जो है ये क्रिया उसे कोई ना कोई कर रहा है। जैसे डाकिया पत्र बांटता है और रोहन आम खाता है, तो पत्र कौन बांटता है, आम कौन खाता है, जैसे सवाल यहाँ पर होते हैं। उपरोक्त वाक्यों में पत्र और आम कर्म है। जैसे डाकिया क्या बांटता है तो पत्र, और रोहन क्या खाता है तो आम। तो इस तरीके के जो वाक्य होते हैं उन्हें हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। आपने सीखा, यानी कि अब तक हमने सीखा कि जिन शब्दों से काम के करने या होने का पता चले वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। क्रिया के बिना वाक्य अधूरा होता है। अभ्यास कार्य क निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर वन, क्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो जिन शब्दों से काम के करने या होने का पता चले वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। जैसे हंसना, रोना, सोना, ये सभी क्रियाएं होती हैं। नंबर टू, क्रिया कितने प्रकार की होती है, नाम लिखिए। तो क्रिया दो प्रकार की होती है, अकर्मक और सकर्मक। नंबर थ्री, अकर्मक व सकर्मक क्रिया में अंतर बताइए। अकर्मक क्रिया में क्रिया का फल किसी दूसरे शब्द पर नहीं पड़ता, जबकि सकर्मक क्रिया का अर्थ कर्म के बिना पूरा नहीं होता। ख, क्रिया के सही रूप से वाक्य पूरे कीजिए। नंबर वन, गीता ने मधुर गीत, तो यहाँ पर क्या दिया है, गाना, तो यहाँ पे क्या आएगा, गीता ने मधुर गीत गाया। सुमित कहानी सुनाता। अध्यापिका कक्षा में पढ़ाती हैं। दादी हलवा बना रही हैं। बच्चे बारिश में भीग रहे हैं। ग, क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। सबसे पहले है हंसना, तो आप इससे कोई भी वाक्य बना रहे हैं, जैसे वो हंस रही है, वह हंस रहा है। नंबर टू, कूदना, तो बंदर कूद रहा है। नंबर थ्री, गाना, तो गायक गाना गा रहा है। नंबर फोर, डरना, तो मैं डर गया या मैं डर गई। नंबर फाइव, झपटना, बिल्ली चूहे पर झपटी। नंबर सिक्स, उड़ना, चिड़िया उड़ रही है।
आओ दोहराएं, चित्र देखकर कहानी लिखिए तथा उसमें आए क्रिया शब्दों को रेखांकित कीजिए। यहाँ पर चित्र दिया है, जैसे सबसे पहले हम चित्र में देख सकते हैं कि एक शेर सो रहा है और एक चूहा उस पर खेल रहा है। इससे शेर की नींद खराब हो गई और वो गुस्सा हो गया। उसने चूहे को अपने पंजे में दबोच लिया। तब चूहा जो है वो शेर के सामने गिड़गिड़ाने लगा और उसे छोड़ देने के लिए कहने लगा। तो शेर ने चूहे को छोड़ दिया। फिर जब एक बार एक शिकारी के जाल में जब शेर फंस गया तो चूहे ने अपने दांतों से वो जाल कुतर कर शेर की जान बचाई और शेर ने चूहे का धन्यवाद किया। तो ऐसी ही कहानी आपको यहाँ लिखनी है और उसमें जो क्रिया शब्द हैं, जैसे कि शेर जो है वो सो रहा था, चूहा उस पर खेल रहा था, शेर गुस्सा हो गया, चूहा गिड़गिड़ाया, तो ऐसे जितनी भी क्रियाएं इस कहानी में होती हैं उन क्रिया शब्दों के नीचे आपको उन शब्दों को रेखांकित करना है और ये एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है।